हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 मिनट Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों। आज के इस वीडियो में एक अलग सा, एक नया सा क्वेश्चन टाइप जो है related to boats and streams में आपके लेके आ गया हूं। क्वेश्चन क्या है भाई साहब, यहाँ पे एक बोट है, ओके। इस बोट का जो स्पीड है वो अपने को मेंशन्ड है, जो कि है 5 किलोमीटर पर आवर, इतना उस बोट का स्पीड है। और ऑब्वियसली ये बोट जो है नदी में है, रिवर में है, बराबर। अब इसका भी जो स्पीड है वो दिया हुआ है, okay. The river is flowing with a speed of let's say, uh, 4 kilometre per hour. इसका भी जो स्पीड है वो अपने को गिवन है, दिया हुआ है, ठीक है। इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, लेट्स कंसीडर, ठीक है। अब यहां पे क्या बोला गया है कि ये रिवर जो है यहां से निकलती है और एक प्लेस को विजिट करती है। लेट्स कंसीडर यहां पे कोई तो प्लेस है, ये बोट यहां से निकलती है, इस प्लेस को विजिट करती है और वापस से रिटर्न आती है, वापस से रिटर्न आती है 20 आवर्स में। 20 आवर्स में मतलब 20 घंटे में जो है एक प्लेस से निकल के दूसरे प्लेस पे जाती है और वहां से वापस रिटर्न आती है। So this is the first place and this is the second place. यहां से गया यहां तक और फिर वापस से रिटर्न आया एंड उसको टाइम जो लगा उस पूरे जर्नी को वो है 20 घंटे, 20 hours are taken by that particular boat, ठीक है। तो अभी वो अपने को पूछ क्या रहा है, what they are asking, what is the distance between the places. ये दो प्लेसेस के बीच का जो अंतर है, जो डिस्टेंस है, वो कितना है, अब ये अपने को फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए भैया एक सिंपल सी ट्रिक जो है वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखने की कोशिश करता हूं। वो क्या है, बड़ा आसान है। लेट्स कंसिडर भैया जो बोट की स्पीड है उसे एक्स कंसिडर करते हैं, जो स्ट्रीम की स्पीड है उसको वाई कंसिडर करते हैं, और जो टाइम लग रहा है उस जर्नी को उसे अपन टी कंसिडर करते हैं। Therefore the distance that comes out to be between the two places is simply equal to t into x square minus y square, correct, ये हो गया, divided by 2x, simple as that, ये है। अभी इसको अपन कंप्यूट करते हैं, ये कैसे होगा basically. So it is going to be t कितना है 20 into 5 square minus 4 square, 25 minus 16, ये निकल के आता है यहाँ पे 9, डिवाइडेड बाय कितना है यहाँ पे, divided by it is 2x, that is 2 into 5 that is 10। तो यहाँ पे 1 हो जाएगा, यहाँ पे 2 हो जाएगा, करेक्ट। तो 9 2 से कितना हो जाएगा 18 किलोमीटर, 18 किलोमीटर। हाँ भाई साहब, तो ये डिस्टेंस निकल के आ गया कि यहां से यहां तक का मतलब the distance between the two places is 18 kilometre. तो अगर ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वाचिंग दिस वीडियो।